दोस्तों रोमन नमबर को लिखना सिक रहे हैं अभी हम 90 से 100 तक का रोमन नमबर देखेंगे वो भी बहुत आसान सब्दों में ता आप इस वीडियो को पुरा देखें देखें दोस्तों आपका यह जो रोमन नमबर का बैस है यह आपको क्या होना चाहिए हमेशा याद रहना अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या बिलकुल सिंपल सा प्रोसेस करूँगा देखें 90 को मैं क्या लिख सकता हूं 100 माइनस 10 लिख सकता हूं अब देखें दोस्तों जिसको माइनस किया उसको पहले लिखेंगे इसका मतलब क्या बाद देखें समझे 100 के लिए हम क्या समझ यू आगे हम देखो, यहाँ पे हमारे पास दो option होता है एक तो हम क्या करता है, अपना ऐसे minus के form में लिखना है दूसरा क्या option है, plus के form में लिखेंगे, ठीक है तो यहाँ पे minus के form में आपको कोई एक आद लिखना पड़ेगा बाकी लगबग सभी को हम किस के रूप में लिखते हैं, plus के रूप में लिखते हैं जैसे, four को हमने five minus one लिखा, बाकी इनको plus लिखा, देखो ठीक है, यह five plus one, five plus two, five plus three, nine to ten minus one लिखा है तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जब दो के अंतर के रूप में कोई बंद रहा है पचास प्लस, दस प्लस, दस प्लस, दस प्लस, पचास के लिए L आ गया, दस के लिए X कितना आ गया, X आपका देखो, one, two, three, four time X आ गया, एक देखो इतना बड़ा बंद रहा है जबकि एक दो, डीजिक का बंद रहा है, तो क्या मेरे लिए यह लिखना आसान है, यह लिकना आसान है, देखिए, आपको यह आसान लग रहा यह चोटा कुछ हो सकता है थोड़ा वो धीयाद भी रखना पड़ेगा, अब आद कर लेते हैं देखो, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे 91 को क्या लिखेंगे, 90 प्लस 1, 90 को देखें दोस्त हम लिख चुखें, X,C, और प्लस 1 जो है, देखो जो पलस आता उसको क्या लिखना है, बाद में, माइनेस वाले को पहले, बाद में इसके बाद में लिखा जाएगा, और 1 को क्या लिखते हैंँ आई इसको हम क्या लिखेंगे नब़े plus 2 नबवे को 1C और 2 को हम क्या लिखेंगे यहां देख लो यह सब लिख रखा है, ठेक है इसको नबवे plus 3 नबबे लिख दिया उसके वाद 3 के लिए आपका तिलबलाई यहाँ नबबे plus 4 नबबे लिख दिया उसके बाद 4 90 प्लस 5 90 और 5 96 यह 90 उसके बाद आपका 6 यहाँ पे 90 प्लस 7 यह 90 उसके बाद आपका 7 90 प्लस 8 यह 90 और उसके बाद आपका 8 यहाँ पे 99 90 और 9 ठीक है और 100 को दोस्ता हम क्या लिखते हैं अपना सी लेकता है तो इस तरीके से नाइंटी से लेके वन हेंड़ेड तक का रोमा नमर हमने अभी देखा ओके और बन में को डाउट है कुछ है ना तो नीचे कॉमेंट करके बता सकते हैं थैंक यू